नमस्कार दोस्तों, Sumit Bhardwaj Classes में आप सभी का फिर से स्वागत है। भाई इससे पहले हम DSSSB PRT DOE के 10 पेपर सोल्व कर चुके हैं। आज हमारा पेपर रहने वाला है ग्यारहवा। तो हम इलेवन पेपर सोल्व करेंगे जो कि चौदह ग्यारह दो हज़ार अठारह को हुआ था, साढ़े बारह से लेकर ढाई के बीच में हुआ था। तो और हमने रीजनिंग भी पेपर सोल्व करनी स्टार्ट कर दी है। तो रीजनिंग का जिसने सॉल्यूशन देखना है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत लिंक मिल जाएगा, क्योंकि रीजनिंग जो हमने दूसरे चैनल पर डाली है तो डिस्क्रिप्शन के अंतर्गत और कमेंट्स के अंतर्गत रीजनिंग के सॉल्यूशन का भी लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हो और वहाँ पर भी हमारे साथ जुड़ सकते हो। वहाँ पर क्या है, आपके रीजनिंग के सॉल्यूशन आएंगे। इस पर डेली मैथ के आए जाएंगे और दूसरे चैनल पर क्या है, रीजनिंग के सॉल्यूशन। तो चलिए, जिस बच्चे ने रीजनिंग भी देखनी है तो नीचे आपको लिंक प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए अब हम करते हैं आज अपने पेपर इलेवन का मैथ का सॉल्यूशन। सबसे पहला क्वेश्चन है, by selling an article for सोलह सौ तिरासी a man loss one upon nine of its selling price, if he sells it for बाईस सौ चौवालीस what will be his gain percentage. तो कितने प्रतिशत का गेन होगा। देखिए सोलह सौ तिरासी पे कितना लॉस हो जाता है उसको, एक बटा नौ हिस्सा लॉस हो जाता है। तो सोलह सौ तिरासी का एक बटे नौ हिस्सा लॉस हो जाता है तो कितना हो गया, एक सौ सत्तासी हो गया। मतलब कि एक सौ सतासी का लॉस हुआ सोलह सौ तिरासी पे। तो इसका मतलब सोलह सौ तिरासी पे एक सौ सतासी का लॉस हुआ तो टोटल सीपी कितना आ गया, अठारह सौ सत्तर। मतलब कि टोटल सीपी कितना था हमारा, अठारह सौ सत्तर था। तो उसने अब कितने पर सेल कर दिया, बाईस सौ चौवालीस पर क्या है, सेल कर देता। किसको, अठारह सौ सत्तर को। सीपी टोटल हमारा कितना आ गया, अठारह सौ सत्तर आ गया। सेल कितने पे कर दिया, एसपी कितना हो गया, बाईस सौ चौवालीस हो गया। कितने का प्रॉफिट हुआ, तो तीन सौ चौहत्तर का प्रॉफिट हुआ। किस पर हुआ, सी सीपी पर हुआ अठारह सौ सत्तर पर। इंटू क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। जीरो से जीरो ये कितना, दो पे गया, तो बीस प्रतिशत का हमारा प्रॉफिट हो गया। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम इस सवाल को कर सकते हैं। नेक्स्ट है, in a circle of radius, थोड़ा जूम कर देता हूँ। In a circle of radius ten centimetre a chord subtends an angle of sixty degree at the centre of the circle. ठीक है, ये हमारा सर्कल हो गया। इसके अंतर्गत ये हमारी रेडियस हो गई टेन सेंटीमीटर की और ये हमारा सिक्सटी डिग्री का एंगल हो गया। इनको मैं नाम दे देता हूँ ओ क्यू और पी, ओ पी क्यू नाम इसको मैंने दे दिया। फिर उसने बोला What is the area of the major segment of the circle? तो एरिया बताना और पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट फोर ले, वन फोर ले लेनी है। तो देखिए पहले हम माइनर सेगमेंट निकाल लेते हैं, तो उनके फॉर्मूला क्या होता है, तो उनका फॉर्मूला क्या होता है, डायग्राम को रफ कर देता हूँ, स्पेस ज़्यादा नहीं है। तो theta upon three sixty degree pi r square minus half r square sine theta. Theta की वैल्यू कितनी दी है, सिक्सटी डिग्री दी है, sixty upon three sixty into pi की वैल्यू कितनी दी है, पाई की वैल्यू दी है उसने थ्री पॉइंट वन फोर। मैं इसको लिख सकता हूँ सौ, तीन सौ चौदह अपॉन सौ दशमलव उठा लिया। आर का स्क्वेयर मतलब कि टेन का स्क्वेयर, टेन के स्क्वेयर को मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ सौ, ठीक है भाई, minus one upon two r square का मतलब क्या है, टेन का स्क्वेयर इंटू का मतलब क्या हो गया सौ, और साइन थीटा, साइन थीटा की वैल्यू कितनी है, सिक्सटी डिग्री है, साइन सिक्सटी डिग्री कितना होता है, रूट थ्री अपॉन टू होता है। तो साइन सिक्सटी डिग्री कितना होता है, रूट थ्री अपॉन टू होता है। तो आप इससे ये कट हो जाएगा, इससे ये कट हो जाएगा, वन अपॉन सिक्स आ जाएगा, और इससे ये कट हो जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। तो इस प्रकार इस साइड हमारी क्या वैल्यू बच गई, तीन सौ चौदह बटे छः, ये कितना हो गया, बावन पॉइंट तैंतीस हो गया। माइनस उस साइड हमारी क्या वैल्यू बच गई, पच्चीस रूट तीन। अगर आप पच्चीस रूट तीन को सोल्व करोगे ना, रूट थ्री की वैल्यू होती है one point seven something three four, ठीक है, तो वह कितना आ जाएगा हमारा, तैंतालीस पॉइंट तीन तीस, ठीक है। तो बावन पॉइंट तैंतीस माइनस तैंतालीस पॉइंट तीस कितना हो जाएगा हमारा, नाइन पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नाइन पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा। अब हमने क्या निकाल लेना है, मेजर सेगमेंट जो इसने पूछा हुआ है, ये हमारे से पूछा हुआ है। अब इसका निकालने का मतलब क्या होता है, area of circle minus area of minor segment हमने जो निकाला है। एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. ये हम निकाल चुके हैं, अभी हमने निकाला नाइन पॉइंट जीरो थ्री जो हमारा आया था। पाई की वैल्यू कितनी लेनी है, थ्री पॉइंट वन फोर लेनी है, तो ये हो गया। आर की वैल्यू हमको पता ही है कितना, आर स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर मैं डायरेक्ट सौ लिख दूँ, सौ से जो चला जाएगा, minus nine point zero three, तीन सौ चौदह में से नाइन पॉइंट जीरो थ्री आएगा तो कितना हो जाएगा भाई, तीन सौ चार पॉइंट समथिंग आएगा, तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, तीन सौ पाँच बोल सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तीन सौ पाँच हमारा जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, तो इस प्रकार से हम इस सवाल को कर सकते हैं। क्लियर, मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट करते हैं। ए कैन डू दो बटे पाँच ऑफ वर्क इन अठारह डेज, एटीन डेज। देखिए दो बटे पाँच को कितने दिन में करता है, अठारह डेज में, तो कितना हो जाएगा, दो नीम अठारह और पाँच नीम पैंतालीस, तो ए कितने दिन में करता है, पैंतालीस दिन में। दूसरा एक बटे थर्ड वर्क को कितने दिन में करता है, तीस दिन में। एक को तीस से भाग करेंगे तीस, तीस तिया कितना हो जाएगा, नब्बे।
ठीक है, क्लियर। या फिर हम इसको सिंपल भाषा में ये भी लिख सकते हैं, जैसे कि अठारह है, ये दो नीचे चला जाएगा और पाँच मल्टीप्लाई में पैंतालीस एक आ गया, और इसी प्रकार तीस अपॉन वन इंटू थ्री इस प्रकार से हो जाएगा नब्बे। ठीक है, तो ए कितना आ गया फोर्टी फाइव, बी कितना आ गया नाइन्टी, फोर्टी फाइव और नाइन्टी, इनका एलसीएम कितना हो गया नब्बे ही, कितने पे गया दो पे एक पे। अब उसने क्या बोला, दोनों एक साथ मिलकर काम शुरू करते हैं। In how many days will they complete forty percent. ये बोला अगर चालीस प्रतिशत काम, जो टोटल काम है उसका चालीस प्रतिशत काम कितने दिन में कर देंगे। नब्बे का चालीस प्रतिशत कितना होता है, नब्बे का चालीस प्रतिशत होता है छत्तीस। छत्तीस काम को ये कितने दिन में कर देंगे भाई, एक दिन में ये तीन करते हैं तो छत्तीस काम को कितने दिन में कर देंगे, बारह दिन में कर देंगे। तो राइट आंसर हमारा कितना आ जाएगा, बारह दिन। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है the difference between a single discount. ये बोल रहा है अगर वह सिंगल डिस्काउंट देता ना, तो सिंगल डिस्काउंट दिया उसने पैंतीस परसेंट का, और उसने दो लगातार डिस्काउंट दिए, एक बीस प्रतिशत का और एक पंद्रह प्रतिशत का। सिंगल डिस्काउंट और दो लगातार डिस्काउंट देने के बाद जो उनके बीच का डिफरेंस आया ना, वह तेईस पॉइंट चालीस आया। तो उसने बोला the amount of the bill before the discount. ठीक है, इसको एक तो आप ऑप्शन से उठाकर भी कर सकते हो, भाई ऑप्शन से उठा लिया, जिनके बीच का ये करने के बाद और ये करने के बाद तेईस पॉइंट चालीस आ जाएगा ना, वह हमारा राइट हो जाएगा। या आप दूसरे मेथड से कर सकते हो। दूसरा मेथड कौन सा मैं बताता हूँ, पहले इसको देख लेता हूँ मैं कितना डिस्काउंट आता है इन दोनों का मिलाकर, माइनस बीस माइनस पंद्रह, तो यहाँ लिख सकता हूँ मैं माइनस बीस इंटू माइनस पंद्रह अपॉन सौ, तो ये कितना आ गया, ये मेरा आ गया थर्टी टू। कितना आ गया थर्टी टू। ठीक है, क्यों, क्योंकि ये पंद्रह और बीस की गुणा करोगे तीन सौ हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो चली जाएंगी, तीन हो जाएगा, पैंतीस माइनस तीन कितना हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा। तो थर्टी टू तो मेरा क्या है, इन दो लगातार डिस्काउंट का आ गया, और एक सिंगल डिस्काउंट कितना दे रखा है पैंतीस, इन दोनों का डिफरेंस कितना आया तीन प्रतिशत आया। तीन प्रतिशत की वैल्यू उसने कितनी दे रखी है, तेईस पॉइंट चालीस दे रखी है। अब तो मैं इसको सोल्व ही कर सकता हूँ, तेईस पॉइंट चालीस अपॉन तीन चला जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा सौ। अगर मैं यहाँ दशमलव हटाऊंगा तो यहाँ भी क्या आ जाएगा सौ, सौ से जो कैंसिल हो जाएगा, तेईस सौ चालीस को तीन से भाग करियो, ये हो जाएगा तीन से इक्कीस, दो चौबीस, तीन अठे चौबीस जीरो, तो सात सौ अस्सी जो है हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम सोल्व कर सकते हैं। ठीक है भाई, नेक्स्ट है, a sum of twenty eight thousand is invested at ten percent per annum for three year compounded. What is the percentage gain at the end of three years correct to one decimal place. तो भाई यहाँ पर सबसे पहले मैंने देखा कि जो ऑप्शन है ना वो सभी क्या है, परसेंटेज में है, और पूछा भी क्या उसने, परसेंटेज गेन पूछा है। तो मेरे को जो ये स्टेटमेंट है या कितना भी सम है उससे कोई लेना देना नहीं है। मेरे पास दो चीज़ें हैं, एक तो रेट है मेरे पास टेन परसेंट एनम और एक मेरे को कितना है, तीन साल है, और क्या हो रहा है, गेन हो रहा है। बस पता चल गया, मतलब कि सौ प्रतिशत वे हर तीन साल बाद क्या है, वृद्धि हो रही है। तो सौ प्रतिशत का मतलब सौ होता है। पहले साल टेन परसेंट की वृद्धि हुई एक सौ दस, दूसरे साल फिर टेन परसेंट की वृद्धि हुई एक सौ इक्कीस, तीसरे साल फिर टेन एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस पे फिर टेन परसेंट की वृद्धि करोगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ तैंतीस पॉइंट वन आ जाएगा। तो टोटल कितने प्रतिशत की वृद्धि हो गई, तैंतीस पॉइंट वन प्रतिशत की वृद्धि हो गई। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, the price of tea is increased by fourteen percent, by what percent correct to the one decimal place should the consumption be decrease so that there is no change in the expenditure. उसमें क्या है, उसका कोई चेंज नहीं होता है, तो क्या हो जाएगा, राइट सीधा कर सकते हैं। कितने प्रतिशत की वृद्धि होती है, चौदह की, सौ पे चौदह प्रतिशत की का वृद्धि का मतलब क्या होता है, एक सौ चौदह। तो यह तो चेंज होता नहीं है, एक सौ चौदह इंटू क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। ये कितने पे जाएगा, दो सते चौदह, ये कितना हो जाएगा, दो पंजे दस और दो सते चौदह, सात सौ बटे सतावन कितना होता है, सात सौ बटे सतावन हो जाएगा हमारा बारह पॉइंट तीन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बारह पॉइंट थ्री परसेंट जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। बारह पॉइंट टू एट होता है, फिर हम उसको क्या लिख सकते हैं, बारह पॉइंट थ्री लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट समय एक तो आप ट्रिक से कर सकते हो भाई, जो इनका योग इनके योग से भाग हो जाए। तो मैंने देखा ना तो नौ किसी के योग से भाग हो रहा है, ये जितने भी ऑप्शन है नहीं हो रहा है। हाँ, फिर मैंने ये देखा जो इसका योग होता है ना, ये फोर्टी फाइव होता है, ये क्या है, इसके योग से भी भाग हो रहा है, और दूसरा किसके योग से भाग हो रहा है, इसके योग से भी भाग हो रहा है, पंद्रह तीन पैंतालीस और पाँच पाँच निम पैंतालीस हो रहा है। फिर मैंने क्या बताया था, ये देखो कि भाई कौन सा स्मॉल है, तो इनमें आगे वाला क्या है, सभी के अंतर्गत हमने देखा इसमें भी स्मॉल है, इसमें भी स्मॉल है, तो ऐसे भी हम क्या है पता नहीं कर सकते। तो ये तीनों चीज़ लगाने के बाद हम पता नहीं कर सकते, तो हमने क्या कर लेना है, बेसिक मेथड से कर लेना है। बेसिक मेथड से कैसे करोगे, देखिए पाँच रेसो चार का मतलब क्या हो गया, नौ। तो किसी को भी हम इक्वल कर सकते हैं, या तो स्प्रिट को आप इक्वल कर लो या पानी को, आपके ऊपर डिपेंड है। मैं स्प्रिट को कर लेता हूँ, स्प्रिट पहले में कितना है, पाँच है, और टोटल हिस्सा कितना है, नौ।
दूसरे में स्प्रिट कितना है? दो, टोटल कितना है? नौ। इसी प्रकार से तीसरे में स्प्रिट कितना है? सोलह और टोटल कितना हो गया? पैंतालीस। बस अब हम कर दें। अब दो बटे नौ माइनस सोलह बटे पैंतालीस करोगे तो कितना आ जाएगा? छः बटे पैंतालीस आ जाएगा। इसी प्रकार पाँच बटे नौ माइनस सोलह बटे पैंतालीस करोगे तो कितना आ जाएगा? नौ बटे पैंतालीस आ जाएगा। पैंतालीस से पैंतालीस कट जाएगा, तीन दूनी छः और तीन तियानौ, तो दो रेसो तीन जो हमारा राइट आंसर आ गया। ठीक है भाई, तो इस प्रकार इस सवाल को हम क्या है कर सकते हैं। नेक्स्ट है, two numbers are in the ratio three ratio five and the product of their H C F and L C M छब्बीस चार सौ छियाठ। What is the sum of the largest number, जो है उसका सम बताइए, जो संख्या आएगी। तो कर सकते हैं किस प्रकार से, three x into five x equal छब्बीस हज़ार चार सौ छियाठ, तो पंद्रह का स्क्वायर इक्वल कितना आ गया? छब्बीस चार सौ छियाठ। एक्स स्क्वायर इक्वल कितना आ गया हमारा? सत्रह सौ चौंसठ, और सत्रह सौ चौंसठ किसका रूट होता है? आप सभी को पता है बयालीस का रूट होता है। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? बयालीस आ गई। लार्जेस्ट नंबर इन दोनों में से कौन सा है? पाँच है। तो हमारा क्या हो जाएगा? बयालीस इंटू फाइव हो जाएगा, तो कितना आ गया? दो सौ दस। उसने क्या बोला है? उनके संख्या का योग, जो संख्या आएगी तो उस संख्या का योग कितना हो गया? दो और एक तीन, तो कितना हो जाएगा? तीन, जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है, in a class of fifty student, एक क्लास में पचास स्टूडेंट है, अगर the average marks of twenty student is sixty eight, अगर बीस स्टूडेंट का अड़सठ एवरेज है और अठारह स्टूडेंट का तिहत्तर है और जो बाकी बच गए उनका अट्ठावन है, तो जो क्लास के टोटल का एवरेज कितना होगा? तो देखिए बीस का कितना है? सिक्सटी एट है, कितना आ गया ये हमारा तेरह सौ साठ। अठारह का कितना है? तिहत्तर है, ये हमारा कितना आ गया? ये आ गया भाई तेरह सौ चौदह। और जो बीस अठारह कितने हो गए? अड़तीस। टोटल कितने थे? पचास। स्टूडेंट कितने बच गए? बारह बच गए। बारह का कितना दिया? देखिए रिमेनिंग स्टूडेंट तो कितने बच गए? बारह बच गए ना। बारह का कितना दिया? अट्ठावन दिया। तो ये आ गया हमारा छः सौ छियानवे। तो टोटल कितने हो गए? तीन हज़ार तीन सौ सत्तर। स्टूडेंट कितने हो गए? पचास। टोटल पचास का कितना आ गया? सिक्सटी सेवन पॉइंट फोर जो हमारा राइट आ गया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई। नेक्स्ट है, a cylinder of base radius is five centimetre and height eight centimetre. Cylinder की रेडियस पाँच सेंटीमीटर है और हाइट आठ सेंटीमीटर है। इसी प्रकार जो कोन के बेस की रेडियस है चार सेंटीमीटर है, तो what is the height of the cone, तो कोन की हमने हाइट बता, पता करनी है। तो देखिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा। और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा। तो पाई आर स्क्वायर एच हो जाएगा तो हम पाई से पाई कैंसिल भी कर सकते हैं यहीं पर, ठीक है भाई। तो बाकी आर दोनों में अलग अलग दे रखी है, पहले में आर क्या दे रखी है, पाँच पाँच दे रखी है, तो मैं लिख सकता हूँ पच्चीस। एच कितनी दे रखी है, आठ दे रखी है, तो आठ, एक बटे तीन, ठीक है, इंटू आर कितनी दे रखी है इसमें, चार दे रखी है, तो फोर इंटू फोर और इंटू एच हो जाएगा। तो चार दूनी आठ हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, पच्चीस की तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो पिछहत्तर हो जाएगा, पिछहत्तर बटे टू एच आ जाएगा, तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सैंतीस पॉइंट पाँच आ जाएगी। तो राइट आंसर हमारा कितना हो जाएगा, जो डी है हमारा राइट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है, two pipe A and B can fill a tank in eighteen minutes and thirty minutes. A अठारह मिनट में और बी तीस मिनट में। If both pipes are open together after how many minutes should A be close so that the tank is full in twenty minutes. भाई ए को कितनी देर में बंद कर दिया जाए कि जो टैंक है बीस मिनट में भर जाए। एक तो हम इसको क्या है, चलो पहले मैं आपको बताता हूँ। ए और बी है, ए कितना अठारह, बी कितना थर्टी, इनका एलसीएम कितना आ गया वन एटी आ गया। ये कितने पे गया, टेन पे गया, ये कितने पे गया, सिक्स पे गया। उसने ये बोला है ए को भाई कितनी मिनट के बाद बंद कर दिया जाए कि जो टैंक है ना बीस मिनट में भर जाए। या तो मैं यहाँ पर ऑप्शन भी उठा सकता हूँ, जैसे कि मैंने राइट ऑप्शन ही उठा लिया। अगर मैं ए को छः मिनट बाद बंद करता हूँ, मान लो अगर मैं ए को छः मिनट बाद बंद करता हूँ तो कितना भर देगा ए छः मिनट में, सिक्सटी लीटर भर देगा ना। अगर ए को मैं छः मिनट बाद भरता हूँ तो एक मिनट में दस भरता है, तो छः मिनट में कितना भर देगा, सिक्सटी लीटर भर देगा। और टोटल कितना है, एक सौ अस्सी है। एक सौ अस्सी में से सिक्सटी लीटर भर दिया, कितना बच गया, एक सौ बीस लीटर बच गया ना। कितना बच गया, एक सौ बीस लीटर बच गया। अब कौन भरेगा, बी भरेगा। बी एक मिनट में छः भरता है तो एक सौ बीस को कितने में भर देगा, बीस मिनट में भर देगा। तो और पूछा भी कितना हुआ है, बीस मिनट, तो राइट आंसर हमारा कितना आ जाएगा, तो सिक्स मिनट ही जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस पर क्या हम ऑप्शन उठाकर कर सकते हैं भाई, क्लियर। तो इस प्रकार से इस पर हम ऑप्शन उठाकर कर सकते हैं। बाकी अगर आप ऑप्शन नहीं उठाना चाहते तो मैं बता देता हूँ, एलसीएम कितना आ गया था, एक सौ अस्सी एलसीएम आ चुका था। ये पहले वाला कितने पे गया था, अठारह और तीस, ये कितने पे गया, दस पे, और ये कितने पे गया, छः पे। ए को बंद कर देता हूँ तो बीस मिनट में भर जानी चाहिए। ए को बंद करने के बाद बी ही तो बच गया। बी एक मिनट में छः भरता है तो बीस मिनट में भरनी चाहिए, तो बीस मिनट में कितना भर देगा, 120 लीटर भर देगा। मतलब कि जब ए छोड़कर जाता है तो 120 लीटर और पानी भरना है उसको, ठीक है। तो 120 लीटर और पानी भरना है तो टोटल कितना है, 180 है। 180 माइनस 120 कितना हो गया, 60। और तब किसने भी भरा जो 60 था भाई, जो ए भर रहा है, तो कितने मिनट में, 6 मिनट में। अब आप पर डिपेंड करना है, ऑप्शन उठाना है या डायरेक्ट ऐसे करना है, कैसे भी कर सकते हो, आपके ऊपर है भाई, ठीक है। नेक्स्ट है, a car travels 150 kilometre at a uniform speed. If the speed of the car is 15 kilometre per hour less. उसने बोला यदि कार की स्पीड 15 किलोमीटर पर आवर कम कर दी जाए तो वह जो सेम डिस्टेंस है ना, कौन सी डिस्टेंस, 150 किलोमीटर की, उसमें 30 मिनट उसको ज़्यादा लग जाते हैं सेम डिस्टेंस तय करने में। तो जो original speed of the car कितने किलोमीटर पर आवर होगी। देखिए यहाँ पर मैं डायरेक्ट ऑप्शन उठा सकता हूँ। किस प्रकार से ऑप्शन उठा सकता हूँ, देखिए मैंने क्या देखा, जब कार की स्पीड 15 किलोमीटर पर आवर कम कर दी जाए तो वह 30 मिनट ज़्यादा लेती है। जैसे कि मैं राइट ही ऑप्शन लेके दिखाता हूँ, मैंने पिछहत्तर लिया, एक सौ पच्चीस के, एक सौ पचास किलोमीटर क्या है डिस्टेंस है, पिछहत्तर की स्पीड से लिया तो वह 2 घंटे लगाती है, ठीक है, ये ओरिजिनल हो गया। पर उसने बोला अगर 15 किलोमीटर पर आवर स्पीड कम कर दी जाए सेम डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी है 150, अगर पिछहत्तर में से 15 किलोमीटर पर आवर कम कर दूँ तो कितना हो गया 60, तो कितना आ गया 0 से 0, तो 2 घंटे और 5, मतलब कि 2.5 घंटे लगते हैं उसको, 2 घंटे और 30 मिनट का समय लगता है जब मैं क्या है यहाँ पर करता हूँ। और तो ऑप्शन में भी कितना बोला उसने, 30 मिनट ज़्यादा लेता है, पहले 2 घंटे लेता था, अब 2 घंटे 30 मिनट लेता है। इसका मतलब हमारा ऑप्शन सी ठीक है, क्योंकि सेटिस्फाई इसने क्या है स्टेटमेंट कर दिया है। तो इस प्रकार से मैं इस सवाल को कर सकता हूँ। दोबारा बताता हूँ, उसने बोला जब मान लीजिए कोई भी ऑप्शन उठा लो, जो ऑप्शन उठाएगा ना, जो एक्चुअल स्पीड है और जो कम करने के बाद 15 किलोमीटर पर आवर, उसमें 30 मिनट ज़्यादा लेने चाहिए। तो मैंने पिछहत्तर उठाई तो 2 ही घंटे लगे। अब क्या है, 15 किलोमीटर पर आवर स्पीड कम कर दी, पहले कितनी थी पिछहत्तर थी, अब 15 कम कर दूंगा तो 60 तो बची और डिस्टेंस तो सेम बता रखी है। अब ये 15 किलोमीटर पर आवर करने के बाद ना जो पहले समय लगा था ना उससे 30 मिनट ज़्यादा आना चाहिए, क्योंकि 30 मिनट ज़्यादा लगती हैं कम करता हूँ। तो मैंने भाग करके देखा, कट करके देखा तो 2 घंटे 30 मिनट का ही समय लगा। इसका मतलब हमारी जो स्टेटमेंट थी वह सेटिस्फाई कर गई। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम क्या कर सकते हैं।
नेक्स्ट है, ये फॉर्मूला पहले भी बता चुका हूँ, A cube plus B cube plus C cube minus A B C और A square plus B square, तो ये कट जाता है तो क्या बच जाता है हमारे पास, A plus B plus C बच जाता है। जब A plus B plus C आप ऐड करोगे two point four plus zero point four nine plus zero point two seven add करोगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो ऊपर भी क्या आ गया, वन आ गया, नीचे वन आ गया, तो ये पॉइंट है तो ऊपर जाके कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएंगी, कितना पॉइंट के बाद कितने अक्षर हैं, चार हैं, तो ये क्या है आपका हो जाएगा। तो राइट आंसर हमारा ये आ जाएगा दस हज़ार। तो देखते हैं दस हज़ार किस में है, तो बी ऑप्शन जो हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से इस सवाल को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है, ए ट्रेन ट्रेवल्स डिस्टेंस 20 kilometre, 30 kilometre, 50 kilometre और उनकी स्पीड दे रखी है 40 किलोमीटर पर आवर, 50 किलोमीटर पर आवर और 75 kilometre per hour. What is the average speed of the train बताइए। तो देखिए 20 30 50 दी तो मैं लिख सकता हूँ किस प्रकार से, बीस अपॉन फोर्टी प्लस पचास अपॉन थर्टी प्लस पिछहत्तर अपॉन कितनी दी, पिछहत्तर की पचास। ठीक है, सॉरी ये कितना है, पचास की पिछहत्तर, भाई गलत लिख दिया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। अच्छी बीस की पहले बीस है, फिर तीस है, फिर पचास, मैं ऐसे ही लिख लेता हूँ। और कितनी दी इसने, पहले चालीस दी, दूसरी कितनी है पचास है, और तीसरी कितनी है पिछहत्तर, हाँ ऐसे आएगा। ठीक है, इसको अब मैं कट करूँगा, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, ये कितना हो गया पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तीन पिछहत्तर, दो एकम दो, दो दूनी चार, पाँच तीन दो का एलसीएम लूँगा तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो दो को तीस से भाग करूँगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह प्लस पाँच एक तीस एक अठारह प्लस दस और दो बीस। तो एलसीएम लेके तो कर सकते हो ना आप। ठीक है, तो ये कितना आ गया पंद्रह, अठारह और बीस कितना हो गया अड़तीस, अड़तीस और पंद्रह हमारा कितना हो जाएगा भाई तिरपन। तो तिरपन बटे तीस जो है मेरा आ गया। तो तिरपन बटे तीस हमारा आ गया। उसने क्या बोला है, एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड टोटल कितना है बीस, तीस, पचास, पचास पचास कितना हो गया सौ। तो सौ टोटल हमारी कितनी है किलोमीटर डिस्टेंस है, अपॉन कितना आया हमारा तिरपन, इंटू कितना आया था तिरपन अपॉन तीस आया था ना, तो इंटू तीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से तीन हज़ार अपॉन तिरपन कितना हो जाएगा छप्पन पॉइंट छः जो हमारी एवरेज स्पीड आ जाएगी। ठीक है भाई ट्रेन की, तो छप्पन पॉइंट सिक्स जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को हम कर सकते हैं। ठीक है भाई, नेक्स्ट है, बार वाला सवाल किस प्रकार करना है, ये तो मैं काफ़ी बार करवा चुका हूँ, जिसने दस पार्ट देखे हैं तो करवाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए वन पॉइंट थ्री के ऊपर बार है तो इस नंबर को कई बार लिख लो, प्लस वाले को हम पहले से कर लेते हैं पहले zero point three eight one के ऊपर बार है तो एट वन को कई बार लिख लो, तो फोर वन फाइव फिर क्या आएगा आठ तीन ग्यारह one three three six point one. इसमें से क्या है आप लेस कर दो किसको, one point minus one point five nine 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 nine, इसके ऊपर लेस करोगे तो आपके सामने इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम इस सवाल को क्या है कर सकते हैं। नेक्स्ट है, ये सवाल अच्छा है, देखिए root six upon root two plus root three, ये वैल्यू दे रखी है A root three plus B root two, तो ए माइनस बी बताना है। तो ये कर लेंगे हम किस प्रकार से, root six upon root two plus root three, इसका रैशनलाइजेशन करूँगा तो क्या हो जाएगा root two minus root three और root two minus root three. नीचे क्या होता है A square minus B square होता है, दो, दो माइनस थ्री क्या हो जाएगा, नीचे तो आ जाएगा माइनस वन, और ऊपर क्या आ जाएगा, ऊपर इसकी इसकी मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा टू रूट थ्री, फिर है माइनस इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या हो जाएगा थ्री रूट टू, तो ये आ गया मेरे पास थ्री रूट टू और टू रूट, ठीक है। अब मैं इसको क्या है एक बार कट कर लेता हूँ, हमारी वैल्यू क्या आ गई two root three minus three root two और अपॉन क्या हो गया माइनस वन। तो इस प्रकार मैं ए की वैल्यू निकालूंगा तो रूट थ्री से रूट थ्री चला जाएगा, ये अपॉन में माइनस वन है तो टू अपॉन माइनस वन क्या हो जाएगा, तो माइनस टू की क्या है ए की वैल्यू आ गई। बी की वैल्यू निकालूंगा तो रूट टू से रूट चला जाएगा, माइनस से माइनस चला जाएगा, बी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी जो ये है तीन बी की वैल्यू आ जाएगी। उसने पूछा क्या ए माइनस बी, ए की वैल्यू क्या है माइनस टू, ठीक है। फिर उसने क्या पूछा माइनस थ्री, तो माइनस टू और माइनस थ्री कितना होता है माइनस फाइव, तो हमारा माइनस फाइव राइट आंसर आना चाहिए। तो राइट आंसर क्या है हमारा माइनस फाइव ही जो है राइट आंसर है। कई बच्चों के अब दिमाग में ये चल रहा होगा कि रूट सिक्स की और रूट टू की मल्टीप्लाई की तो टू रूट थ्री कैसे आ गया। देखिए रूट सिक्स जो होता है इसको मैं इस प्रकार भी तो लिख सकता हूँ ना भाई, टू रूट थ्री, और इसकी मल्टीप्लाई मैं किससे कर रहा हूँ रूट टू से कर रहा हूँ। जब रूट टू की रूट टू से होगी तो टू तो बाहर ही निकल के आ जाएगा ना, तो अंदर रूट थ्री बच जाएगा ना, तो इस प्रकार से आता है, ठीक है। और जब मैं इसकी मल्टीप्लाई रूट थ्री से करूँगा तो रूट थ्री की रूट थ्री से जाएगी तो थ्री बार आ जाएगा और अंदर क्या बच जाएगा, रूट टू बच जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्या हमारा आया है। ठीक है भाई, ऐसे हम इस सवाल को कर सकते हैं। फिर आता है सेवनटीन, यूनिट डिजिट। पावर को चार से भाग करो, कंप्लीट भाग हो जाती है तो उसका मतलब होता है पावर उसकी चार है, रिमाइंडर जो बचता है वही पावर होता है। यूनिट का नंबर लेंगे तीन, ऊपर कितना है तेईस, तेईस को चार से भाग किया तो रिमाइंडर बच गया तीन, तो इसका मतलब क्या है तीन की पावर तीन है। तीन की पावर तीन कितनी होती है, सत्ताईस होती है। तो सत्ताईस का हमने यूनिट डिजिट देख लिया, कितना हो गया सात प्लस पाँच की पावर कुछ भी हो उसका यूनिट डिजिट हमेशा पाँच ही रहता है, इसकी पावर तो सोचने की ज़रूरत नहीं है। माइनस चार की पावर को बैसठ से भाग किया सिक्सटी पे जाएगा तो टू रिमाइंडर बच जाएगा, तो सात की पावर दो कितनी होती है उनचास, और उनचास का यूनिट डिजिट क्या होता है नौ होता है। जब बारह में से नौ जाएगा तो हमारा राइट आंसर कितना आ जाएगा तीन, तो राइट आंसर क्या हो गया तीन, जो हमारा भाई राइट आंसर हो गया। ठीक है, अठारहवां सवाल जो है इनका आप एलसीएम ले लो। जब हमने एलसीएम लेके किया तो कितना आ गया बारह, तो बारह एलसीएम आ गया, तो तीन चौक बारह चार रेसो, दो छिक बारह छः रेसो, चार तीन बारह तीन तियानवे, तो ये मेरा क्या है रेसो आ गया। कितना नौ चार तेरह छः उन्नीस, तो उन्नीस आ गया। उन्नीस की वैल्यू कितनी दे रखी है बीस दो सौ सोलह अपॉन उन्नीस। पूछा क्या है बी का शेयर, बी का शेयर कितना है सिक्स इंटू सिक्स, तो हमारा राइट आंसर कितना आ गया छः हज़ार तीन सौ चौरासी जो हमारा राइट आंसर आएगा। आप इसको कट करोगे तो ये जाएगा वन जीरो सिक्स फोर पर जाएगा। ठीक है, तो हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा सिक्स थ्री एट फोर। अब आते हैं हम टेबल वाले सवाल पर। इसमें मैं करवा चुका हूँ, सेम है, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए एफ की वैल्यू उसने दे रखी है, एक्स की वैल्यू निकाल लेनी है। एक्स कैसे निकलेगा, जो ये ऊपर दो नंबर है ना, इनके जोड़ का, जोड़ को दो से भाग दे दो, इनके जोड़ के दो से भाग दे दो। पाँच और पंद्रह कितने होते हैं बीस, और बीस को दो से भाग किया तो मेरा कितना आ गया दस। इसी प्रकार पंद्रह और पच्चीस कितने होते हैं भाई चालीस, चालीस को दो से भाग किया बीस। तो इस प्रकार से मैं लिख सकता हूँ दस बीस तीस चालीस पचास और सिक्सटी। अब मैंने निकाल लेना है एफ एक्स। एफ एक्स का मतलब क्या है, इस एफ की और इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारा क्या है एफ एक्स भी निकल के आ जाएगा। जब बारह और दस की मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी, बाईस की और बीस की करूँगा चार सौ चालीस, बयालीस की और तीन से करूँगा तीन दूनी छः और एक बारह, बारह सौ साठ, छियालीस की और चार चालीस से करूँगा तो छियालीस की चार से किया मेरा कितना आ गया अठारह सौ चालीस, और जब अट्ठाईस की और पचास से करूँगा तो कितना आ जाएगा चौदह सौ, और जब दस की और छः से करूँगा तो छः सौ। अब उसने क्वेश्चन में पूछा क्या है, क्वेश्चन में पूछा मीन एज बताइए। मीन एज का मतलब क्या होता है, एफ एक्स अपॉन एफ होता है। मतलब क्या है, जो ये एफ एक्स आया ना हमारा, इसका टोटल जोड़ करो, इसका टोटल जोड़ हमारा कितना आ गया, फाइव सिक्स सिक्स जीरो आ गया। और एफ का टोटल जोड़ करो, एफ क्या है हमारे पास, एफ देखिए ये स्टेटमेंट में ये दे रखा, एफ हमारा कितना है टोटल, एफ हमारा है वन सिक्सटी, जीरो से जीरो गया, ये कितना आ गया, इसको कट करोगे तो थर्टी फाइव पॉइंट फोर जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम इस सवाल को कर सकते हैं। इसी प्रकार से उसने अगला पूछा कि बताइए पैंतालीस और पचपन के बीच का डिग्री का कोण बताइए कौन सा बनेगा। पैंतालीस और पचपन कौन सा है, ये है, ये कितना दे रखा है अट्ठाईस, अपॉन इसका टोटल एफ कितना हमारा वन सिक्सटी है, और डिग्री के लिए कितना आ जाएगा थ्री सिक्सटी आ जाएगा। जीरो से जीरो, चार चौक सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार निम छत्तीस, सात निम तिरसठ, तो तिरसठ डिग्री जो हमारा राइट आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से हमने ग्यारह पेपर जो हमने सोल्व किए। कुछ क्वेश्चन मैंने थोड़ा जल्दी भी बता दिए होंगे, वो इसलिए बताए हैं क्योंकि जो पीछे दस पेपर है ना हम उनमें अच्छी प्रकार से कर चुके हैं, तो इसलिए मैंने सोचा जल्दी बताने में बच्चों को समझ में आ जाएगा क्योंकि पिछले पेपर आपने देख चुके होंगे। रीजनिंग का सॉल्यूशन हमने डाल दिया है दूसरे चैनल पर और उसी पर हम रीजनिंग के सारे सॉल्यूशन डालेंगे, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वो आप जाकर देख सकते हो और कमेंट्स के अंतर्गत भी, और उस चैनल पर भी हमारे साथ जुड़ सकते हो। तो थैंक यू स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।